जब हम एक जज्बे की बात करते हैं तो हमारे मन में इस तरह के ख्याल आते हैं कि आखिरकार एक ध्येय कितना ऊंचा हो सकता है, कितनी रोशनी बिखेर सकता है और कितने लोगों की जिंदगी को खूबसूरत बना सकता है। लेकिन जब हम खूबसूरती की बात करते हैं तो सिर्फ हम रंगों की बात नहीं करेंगे, हम जीवन की बात करेंगे, क्योंकि जीवन में जब हम दिल में कुछ ठान लेते हैं तो उस ठान लेने को ही हम अपनी हिम्मत बनाकर चलते हैं। लेकिन जब हम हिम्मत की बात करें तो कुछ ही नाम होते हैं जो हमारे मस्तिष्क में साफ हो जाते हैं, और एक ऐसे ही नाम से आज मैं आपकी मुलाकात कराने वाली हूँ। वो नाम अपने आप में ही इतना सशक्त है कि आप किसी और विषय में सोचना बिल्कुल भी नहीं चाहेंगे। आप ये सोचेंगे कि आखिरकार ये व्यक्ति किस तरह से इतने हजारे हजारों लोगों को प्रभावित कर रहा है, उनके लिए कार्य कर रहा है, लेकिन आखिरकार कौन है वो? जब हम बात करें कि इतने सारे सम्मान जिनसे उन्हें पुरस्कृत किया गया है, जहां उनका नाम आता है कि उन्हें पद्मश्री सम्मान से नवाजा गया है, Dr Kanubhai Tailor जी, जो कि हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है। तो चलिए आप और हम मिलकर करते हैं उनका स्वागत और जानते हैं उनसे उनके इस जीवन की परिपाटी के बारे में। बहुत बहुत स्वागत है आपका sir.
Thank you very much, thank you very much, thank you,
जहां हम जानते हैं कि जहां 500 से भी ज्यादा सम्मान आपने जीवन में पाए हैं, जिनसे आपको सम्मानित किया गया है, और सबसे बड़ा सम्मान हमारे देश में जब कहा जाता है कि पद्मश्री से सम्मानित हमारे साथ बैठे हैं Dr Kanubhai Tailor जी, तो मन में एक प्रश्न सिर्फ इतना ही होता है कि आखिरकार इतने लोगों से जुड़े हैं आप और इतने लोगों के जीवन को रोशनी से भर रहे हैं और खुद ब खुद अपने आप में एक ऐसे सम्मानित व्यक्ति हैं जो लोगों को ध्येय बता रहे हैं कि आखिरकार जीवन में किस तरह का ध्येय होना चाहिए, किस तरह का लक्ष्य होना चाहिए। बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए।
thank you very much.
देखिए, जब भी हम आपका नाम लेते हैं तो सबसे पहले मन में ये आता है कि बेशक से हम आपको एक व्हील पर देख रहे हैं, व्हील चेयर पर देख रहे हैं, लेकिन जो आपकी सशक्तता है वो आपके कार्यों से झलकती है और हम उन कार्यों से ही लोगों को अवगत कराना चाहते हैं। अड़सठ वर्ष उम्र हो चुकी है, लेकिन अब भी ऐसा लगता है कि आप उतनी ही शक्ति के साथ एक जो नौजवान लगातार बढ़ रहा होता है उसी नौजवानी के साथ आप अब भी आगे बढ़ रहे हैं। आखिरकार इसके पीछे इतनी ज्यादा शक्ति आप कैसे महसूस कर रहे हैं?
देखो, आपका सवाल इतना गहरा है कि मैं जल्दी बता नहीं सकता हूँ। मैंने सोचा भी नहीं था कि ये चैनल के माध्यम से मैं आपके पास आऊँगा। आज मुझे जीवन का सबसे श्रेष्ठ पल भी आई है, ऐसा मुझे लगता है। मैं सबसे पहले दर्शकों को प्रणाम करता हूँ और आप लोगों का आशीर्वाद लेता हूँ। मेरा जन्म सत्तर पाँच सत्तर पाँच सत्तावन में हुआ था, एक छोटा सा गांव में। वो आणंद के पास एक अड़ास गांव में पाँच हज़ार आदमी की बस्ती थी। मेरा माँ बाप की परिस्थिति बहुत गरीब थी। उसमें मुझे पाँच महीने छः महीने के बाद बुखार आया। बुखार आया तो पहले तो माँ बाप बहुत गरीब थी, पहले भूत बुआओं के पास गए, पीछे मराई, कुछ किया नहीं, कुछ हुआ नहीं। तीन साल तक मेरे माँ बाप कोई डॉक्टर के पास नहीं गया। फिर तीन साल के बाद वो आनंद अच्छे डॉक्टर के पास ले गए। तब मालूम पड़ा, डॉक्टर ने बोला कि उसको पोलियो हो गए। पोलियो होने के कारण यह है कि, कि गांव में जब बुखार आया तब गांव का एक डॉक्टर ने इंजेक्शन लगा दिया। मेरा ताव तो उतर गया पर मेरा दोनों पाँव लेके चला गया। जब आनंद के डॉक्टर ने बताया वो आज जीवन कभी चलेगा नहीं। उनके बाद मेरे माँ बाप ने मेरे घर से मेरी स्कूल कम से कम एक से डेढ़ किलोमीटर थी, कच्चा रास्ता था। मैं गांव में घसट के जाता था तो मेरे पीछे कुत्ते लोग, कुत्ता भौंकते थे। मेरे हाथ पांव में काकरा कांच लगता था। स्कूल में मैं ऐसे एक से दस धोरण पढ़ा। मैं बड़ा होने के लिए सब लोग मेरी मजाक उड़ाते थे। कितने लोग ऐसे बोलते कि इसने कौन सा पाप किया है कि दोनों पाँव से विकलांग है, बेचारा है, लाचार है, क्या करेगा। कोई लोग बोलते थे कि बेचारा हंसमुख का लड़का है, उनकी ज़िंदगी ऐसे ही जाएगी। मेरे पिता ने कहा कि कोई बात नहीं, मैं एक पान का गल्ला करवा के बीड़ी सिगारेट बेचेगा और ऐसे उनका जीवन जाएगा। मैं दसवें दौर में आया तब मैंने सोचा कि ज़िंदगी भगवान तूने मुझे क्या कर दिया। मैंने मेडिकल स्टोर में से आठ दस पंद्रह घेन की गोली ला के नींद की गोली मैंने खा लिया। मैं चार बजे खा करा और दूसरे दिन चार बजे मेरी आँख खुली।
तब मैंने मनोमन नक्की कर दिया कि मुझे ऊपर जाने का भगवान ने नाम नहीं ले गए तो मुझे ये जीवन ऐसे ही बिताना पड़ेगा और कुछ करना पड़ेगा। मैंने दस धोरण पास किया, ग्यारह बारह पास किया, मेरे पास दस रुपया थे। तो दस रुपया में मैंने टिकट अहमदाबाद चला गया मैं। अहमदाबाद जाके दसवें बारहवां धोरण के रिज़ल्ट बताया मुझे। मैं Sahajanand arts and commerce college में मुझे एडमिशन मिल गया। एडमिशन मिल गया, मैं कहाँ रहूँगा? तो नज़दीक में एक अपंग मानव मंडल के की संस्था थी। वो संस्था का मैं जो मानद मंत्री थे सुनंदा बेन वोरा, उनके पास गया और बताया कि मैं ये गांव से आया हुआ हूँ, मेरे अहमदाबाद में मेरा कोई नहीं है, मैं कहाँ जाऊँ, कहाँ रहूँ, आप मुझे आपके वहाँ रखो, आप बोलेंगे बताएंगे वो काम मैं करूँगा। तो उसने बोला कि आप दो, हमारे यहाँ स्कूल चलती है धोरण तीजे और चौथे धोरण में आप टीचर बनोगे? मैंने कहा मैं बनाऊँ बनूँगा और सब कुछ सेवा करूँगा, आप मुझे दो टाइम का खाना देना और हर महीने दस रुपया देना, क्योंकि मैं साबुन लाऊँ, टूथब्रश लाऊँ और मेरा कपड़ा भी मैं धो दूँ। सुनंदा बहन ने कहा कि आप आ जाइए मेरे संस्था में आप रहिए। मैं सुबह सात बजे से दस बजे तक कॉलेज में था और ग्यारह से पाँच मैं बच्चों के स्कूल में टीचर बन के सेवा कर रहा था। ये मेरी ज़िंदगी का पहला पड़ाव है। जब कॉलेज यूनिवर्सिटी दिव्यांगों के लिए स्पॉट रख रखते हैं आज भी, खेल महाकुंभ तो अभी चालू हुआ पर पहले यूनिवर्सिटी में भी होते थे। तो मैंने सोचा कि मैं कुछ दिव्यांग हूँ, तो मेरी कॉलेज में चार पांच दिव्यांग पढ़ते थे। मैंने उन लोगों को बोला कि चलो अपने पे यूनिवर्सिटी में खेल कूद करने के लिए जाए। मैंने प्रिंसिपल को बोला, प्रिंसिपल ने बोला कि मेरा हाथ में नहीं है, ये तो यूनिवर्सिटी के वाइस चांसलर कुछ कर सकते हैं। तो मैं उनके पास गया, मैंने कहा हम दिव्यांगों के भी खेल में भाग लेना चाहिए। तो मेरी बात सुन के वाइस चांसलर ने बोला ठीक है, हम आपको तारीख दे देते, कितने बच्चों आएंगे? मैंने कहा कम से कम अस्सी से एक सौ बीस बच्चों आएंगे। मैं हर कॉलेज की यादी लेके गया था। वाइस चांसलर ने मुझे डेट संडे की दिया और स्पॉट करने का अलाउंस कर दिया। जब डेट आई मुझे दुख के साथ बताना पड़ता है सिर्फ मेरी कॉलेज का चार ही दिव्यांग था, बाकी कोई आया नहीं। मुझे वाइस चांसलर ने बोला कि देखो कनु भाई, हमने तो सपोर्ट किया पर कोई आया नहीं। फिर एक हफ्ते के बाद मैंने सब दिव्यांगों को मिलने के लिए गया, भाई क्यों नहीं आए तुम लोग? तो बोले कि एसटी कंसेशन में जो कॉलेज चलती है तभी सबको कंसेशन में आने देते हैं, शनिवार और रविवार को किसी को कंसेशन नहीं मिलता है। मैंने कहा दिव्यांगों को लिए तो कोई दिव्यांगों के लिए कुछ नहीं है। तब मैंने तब से कागज़ लिखना चालू किया। तब यूनिवर्सिटी ने कहा कि भाई दिव्यांग तो आते नहीं है। गवर्नमेंट को कागज़ लिखा, बहुत लिखा, कुछ नहीं हुआ। नौ महीने के बाद मैंने सोचा कि मुझे कुछ करना चाहिए। मैंने लास्ट लेटर लिखा, उसमें लिखा कि आप नहीं करोगे तो मैं आमरण उपवास करूँगा। उसने लोग ने बोला कि ये तो क्या करने वाले, विकलांग है, कुछ है नहीं इन्हीं पास। मैं वो डेट को मैं वहाँ जहाँ एसटी बस के चेयरमैन बैठते थे वहाँ मैं जाके चादर पत्थर के बैठ गया। एक दिन हुआ, दो दिन हुआ, तीन दिन हुआ, चार दिन के बाद हर पेपर में आने लगा कि एक दिव्यांग उपवास पे बैठा है और ये मांगनी है कि दिव्यांगों के लिए एसटी बस में करना चाहिए। पेपर में आने से उसको कुछ असर नहीं हुआ। मैं फुटपाथ पे सो, सो रहा तो मेरे जो कॉलेज के दोस्त थे पेपरों में आए तो ये सुन के गुजरात के सभी दिव्यांगों हर काम से, काठियावाड़ से, अहमदाबाद से, बड़ौदा से, सूरत से सब लोग आने लगा और मेरी समझाने लगा कि सरकार नहीं मानेगी, कनु भाई आप छोड़ दो। मैंने कहा नहीं छोड़ूंगा। फिर ग्यारह दिन तक मैं, मेरा आमरण उपवास था। डॉक्टर आती थी, पुलिस आती थी, बड़े बड़े नेता भी आ चुके थे वो टाइम मेरे को। मोरारजी देसाई ने भी तपास किया, वो भी हम सूरत अहमदाबाद आ गए, इंदिरा गांधी भी आ गई। फिर ग्यारहवें दिन गुजरात का मुख्यमंत्री माधव सिंह सोलंकी और ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर मोहम्मद सुरती ने आके मुझे पारणा कराया और बोले आपकी जो मांग है हम पूरी करेंगे। मैंने कहा बस में लिखो कि चढ़ने के पहले ही सामने लगे कि दिव्यांगों के लिए तीन बैठक आजीवन अनामत रहेगी। बोले कि आज ही हम मंजूर कर देते हैं। फिर मैंने बोला कि दिव्यांगों के लिए एसटी बस में फ्री में होना चाहिए। बोले ये भी हम मंजूर करते हैं। और तीसरी बात बोला, मैंने कहा जिसकी साठ टका से ज़्यादा दिव्यांग है उस, उसको उठाना पड़ता है, उनको एस्कॉर्ट को भी पचास टका माफ़ करना चाहिए।
सरकार ने मांगनी मेरी स्वीकार कर लिया और साढ़े तीन लाख लोग दिव्यांगों को गुजरात में आज भी उनका लाभ मिल रहा है। ये मेरे जीवन की बहुत बड़ी उपलब्धि थी। उनके बाद मेरी कॉलेज ख़त्म हो गई, पर तो वो टाइम 79 में प्राइम मिनिस्टर मोरारजी देसाई था। तो मोरारजी देसाई ने मेरे को देखा था, सुना था। एक जिनीवा में 6 इंटरनेशनल हैंडीकैप की वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस थी, उसमें मोरारजी देसाई ने बोला कि भाई अपने एक कनु भाई को भेजो। मेरा जाने के लिए उनकी ऑफिस से मुझे दिल्ली बुलाया और मोरारजी देसाई ने मेरे को आशीर्वाद दिया कि तुम अच्छी तरह से कॉन्फ्रेंस में जाना और अपने देश के विकलांगों के लिए कुछ करके आना। पर मालूम पड़ा मुझे कि मोरारजी देसाई ने वो टाइम मेरे को कुछ मदद नहीं किया, सिर्फ टिकट दे दिया। मेरा माँ बाप बहुत गरीब थे, कुछ नहीं था उसके पास। तो मेरे समाज के लोगों ने किसी ने बैग दिया, किसी ने मेरे को एक जोड़ी कपड़ा दिया, किसी ने कोट सिलाया, किसी ने बूट दिया, किसी ने मोजा दिया। ये लेके मेरे पास वो टाइम तो व्हीलचेयर भी नहीं थी, कुछ नहीं थी। मैं घसड़ के ट्रेन में बैठा, मैं मुंबई एयरपोर्ट पर पहुंचा, तब ऐसे ही मुझे बिठाया गया। जैसे मैं लंदन उतरा, वहाँ एन जे गोरे करके भारत के हाई कमिश्नर थे और सेक्रेटरी रमेश भंडारी थे। वो नई व्हीलचेयर लेके आए थे, नए मेरे लिए कपड़ा लेके आए थे। तो मैंने कहा अपने क्यों? तो बोले मोरारजी देसाई ने, अपने प्राइम मिनिस्टर ने कहा मेरे को देखने का है कि कनु का व्हील पावर क्या है। तो मैं बहुत खुश हो गया। दूसरे दिन स्विट्ज़रलैंड गया, मेरे जीवन की ये पहली यात्रा थी। मैंने विमान देखा था पर कभी बैठा नहीं था। मैंने होटल और बड़ी बड़ी देखी थी पर मैंने अंदर गया नहीं था। जब स्विट्ज़रलैंड गए तो 5 स्टार से जब ज़बरदस्त होटल में मुझे रखा गया। मेरे साथ दोनों थे। पहले दिन मैं गया, मुझे, मैं इंडियन कल्चर का आदमी था, मैंने सबको नमस्ते नमस्ते करता रहा, किसी ने मेरे पर ध्यान नहीं रखा। रात को मुझे सेक्रेटरी साहब ने बताया, कनु भाई आप कभी बाहर नहीं आए? मैंने कहा मेरी ज़िंदगी का एक पहली यात्रा है, मैं कहाँ जाऊँ, कैसे जाऊँ, मैं तो गरीब माँ बाप का लड़का हूँ।
बोले यहाँ नमस्ते नमस्ते इंटरनेशनल वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस में ऐसा नहीं चलता है, यहाँ एक दूसरे को गले मिलते हैं। आपके पास लोग गले मिलने के लिए आते हैं तब आप मुँह घुमा देते हैं तो उसको अपमान लगता है। मैंने कहा सर मुझे अपमान करने की कोई मेरी ये नहीं है, पर मैं मेरा कल्चर के हिसाब से मैं किसी से गले नहीं मिलता था। बोले आप गले कल जाके सुबह आपके पास लोग आए, आप गले मिलना। मैं दूसरे दिन गया कॉन्फ्रेंस में, सबको मैं गले मिला, ये लोगों को भी अच्छा लगा। फिर मुझे पीछे बैठा था तो मुझे आगे बिठा दिया। आगे बिठाने के बाद मेरा प्रवचन रखा था। मैंने प्रवचन में बहुत स्पष्ट शब्दों में बोल दिया, जो बहुत पाप किया होता है, जो कर्मों की सज़ा है, जो कर्मों की सज़ा है भगवान उसको दिव्यांग बनाते हैं, विकलांग बनाते हैं। वो बोले इंडिया जाओ, उसको साउथ अफ्रीका जाओ, ये श्रीलंका जाओ, पाकिस्तान जाओ, बांग्लादेश जाओ, ये कंट्री में दिव्यांग को भेज देते हैं। मैंने कहा बहुत पुण्य किया हो तो उसको लंदन, उसको अमेरिका, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, ऐसे देशों में उनका जन्म होता है। हम लोगों ने बहुत पाप किया होता है, इसके लिए इंडिया हमको भेज देते हैं, जन्म देते हैं। मेरी बात सुन के वो लोग ने नक्की किया कि हम इक्यासी उन्नीस सौ इक्यासी में अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग वर्ष मनाएंगे। पूरे वर्ल्ड के यूनो के भी महामंत्री आए थे, उसने सबने मंजूर किया और एक कॉपी मुझे भी दिया कि हम दिव्यांगों के लिए सारे साल कुछ ना कुछ करते रहेंगे। फिर मैं जब इंडिया आया, एक कॉपी ले गया, तब मोरारजी देसाई वड़ा प्रधान नहीं थे, चरण सिंह चौधरी थे। मैं उनके लिए मिलने के लिए गया। चरण सिंह चौधरी ने मुझे बताया, कनुभाई मैं तो एक्टिंग प्राइम मिनिस्टर हूँ, देखो आपका ये ले लेता हूँ, मैं कुछ कर सकता हूँ तो मैं ज़रूर उनके कुछ न कुछ करूँगा। उनके बाद मैंने पूरा एक रिपोर्ट बनाया, तब चरण सिंह चौधरी निकल गए, इंदिरा गांधी प्राइम मिनिस्टर थी। मैं उनको मिला, उनको कॉपी दिया, उसने मेरी कॉपी देखी और पूछा कि 81 में अपने अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग साल मनाएंगे तो आपने साइन किया? मैंने कहा। उसने इमीडिएट एक्शन दिलाया। पूरे इंडिया में अंतर्राष्ट्रीय दिव्यांग साल पर उजाने का नक्की किया। उसमें दिव्यांगों की जन जागृति ज़्यादा हुई, सरकार भी जागती हुई कि अपने को दिव्यांगों के लिए कुछ करना चाहिए। फिर मैं अहमदाबाद आया कॉलेज में, तो मैं मैं जब आखिरी स्विट्ज़रलैंड में मैंने प्रवचन दिया तो लंदन के जो प्रमुख आए थे उसने बोले कि आप लंदन आइए। मैं लंदन गया, उसने मुझे पूरा लंदन घुमाया, दिव्यांगों की संस्था बनाई। मैं वहाँ छः महीने रहा लंदन। तो लंदन के बाद जो कुवैत वाले आए थे, कुवैत ले गए, फ्रांस ले गए, जर्मनी ले गए, सब लोग मुझे इनविटेशन देने लगा कि आप आइए, हमें हम आपका सम्मान करेंगे। साउथ अफ्रीका गया, वहाँ मैंने पी डब्ल्यू बोथा नाम के वहाँ के बड़ा प्रधान थे, प्राइम मिनिस्टर बोथा साहब ने मुझे पूरे अफ्रीका बताया और दिव्यांगों के लिए कुछ न कुछ अफ्रीका ने सरकार ने कहा कि हम ज़रूर कुछ करेंगे। फिर मैं अहमदाबाद आया, गुजरात इंडिया आया, तो मुझे एक ऐसा मन में हो गया था कि मैं बहुत बड़ा आदमी हूँ। पर थोड़े दिन में मैंने आगे परीक्षा नहीं दिया लास्ट बरस की, फिर गांव चला गया। गांव में मैंने कुछ कर नहीं पाया। फिर मैंने कहा कुछ मुझे करना चाहिए। 85 में मैंने एक विकलांग बंधु प्रिंटिंग प्रेस चालू किया। उसमें मैंने सोचा कि मुझे दिव्यांगों के लिए कुछ करना है, तो मैंने पांच दिव्यांगों के साथ एक प्रिंटिंग प्रेस चालू किया। एक दिव्यांग मशीन चलाता था, एक दिव्यांग कंपोज करता था, एक दिव्यांग बहन टेलीफोन ऑपरेटर थी और एक ब्लाइंड मैन था पूजा भाई करके, वो मेरे मार्केटिंग मैनेजर रहा और मैं रहा। ऐसे पांच आदमी मिल के मैंने प्रिंटिंग प्रेस चालू किया। उनके बाद मेरे जीवन की एक यात्रा चालू हुई। मैंने दिव्यांगों के अहमदाबाद, सूरत सूरत में देखा, बहुत सारे दिव्यांग भीख मांगते थे। मेरा हृदय द्रवित हो जाता था कि मैं क्या करूं, क्या करूं। 91 में मैंने तय कर लिया कि मुझे कुछ करने का है, पर मेरा वहाँ कोई नहीं था। मैं तीन साल फुटपाथ पे सो रहा था। तीन साल जहाँ किसके फुटपाथ मिलता था सो जाता था। वहाँ मकान नहीं मिलते थे झोपड़पट्टी में भी। पर मेरे पूजा मैनेजर ने बोला कि दिव्यांग बहन जो हंसा बहन जो आती है अपने वहाँ काम करती है, तुम उनके साथ शादी कर लो, मकान मिल जाएगा। उसने मेरे को ऐसा बोला, मेरा मन माइंड में भी आ गया। मैंने उसके घर पे पहुंच गए छः बजे और उसको बोला, हंसा मैं तेरे साथ शादी करना चाहता हूँ। वो घबरा गई।
बोले ऐसा बोलेंगे तो मेरे मेरे मेरी माँ है और मेरा भाई मेरे गुस्सा करेंगे। मैंने कहा बात कर तुम, तू बाहर ओटला पर सो रही है, मैं भी ओटला पे सो रही हूँ, मैं भी गरीब हूँ, तू भी गरीब है, तू दिव्यांग है, मैं भी दिव्यांग हूँ। उसने बात किया, आखिर वो लोग तैयार हो गए। तो मैं अंसार ने मुझे बोला कि चलो अपने दोनों शादी कर लेते हैं। मैंने कहा चलो। हम गायत्री मंदिर गए, पर मेरे मैं तो चल नहीं सकता था, तो कौन उठाएगा मंगल फेरा, कौन घुमाएगा मेरे को। तो हंसा ने विरोध किया कि कोई आदमी आपके उठा के मंगल फेरा घुमाएगा तो ये भी पति कहेगा और आप भी पति बनेंगे, उससे अच्छा है कि मैं आपके साथ मंगल फेरा नहीं पढ़ूँ। मैंने कहा कोई सवाल नहीं, चिंता क्यों करती है। भगवान के सामने मैंने उसके माथे पे सिंदूर लगा दिया और प्रतिज्ञा कर लिया, आज से तू मेरी पत्नी, मैं तेरा पति। वो मान गई। दोनों हाथ नहीं है उसका, मेरा दोनों पाँव नहीं है। मेरे दो बेटियां हैं, एक रचना और एक सोनल। तो ये बात यहाँ तक पहुँची। फिर मैं जल्दी पत, बात करूँ, 97 में मेरे चार बच्चों से मैंने दिव्यांग बच्चों की स्कूल चालू किया। स्कूल चालू किया, माँ बाप एक दिन छोड़ने के लिए आए, दूसरे दिन बोले कि कन्नू भाई हम बच्चों को भेजेंगे नहीं, क्योंकि सारे दिन हम बच, आप चार बच्चों को बिठा रखेंगे तो ये बाकी क्या मेरा घर कैसा चलेगा। तो मैंने कहा ये बात भी सही है। फिर एक कंपनी ने, थम्सअप कंपनी के मालिक थे, उसको मैं मिला। उसने मेरे को, रवि भाई मोदी ने मुझे एक रिक्शा दी। वो रिक्शा मेरी घूमती थी और बच्चों को लाती थी, बच्चों को छोड़ देती थी। ये चार बच्चों से चालू की स्कूल। 2001 में मेरा जीवन का पलटा आया कि सूरत में से बहुत लोग गांधीनगर जा रहे थे जो मुझे जानते थे। तो उसमें से ये लोग बोले कि मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी की शपथ विधि है, आप भी गांधीनगर आइए। मैंने कहा मेरे पास तो कुछ नहीं था। तो जो लोग जा रहे थे उसकी गाड़ी में मुझे बिठा दिया। फिर मैं सीधा राजभवन गया। राजभवन में गया और सेक्रेटरी को मिला, एडीसी के मुझे पास दो। वो बोले पास खलास हो गए। मैंने कहा मैं तो आया सूरत से और गवर्नर जी मुझे जानते हैं, मेरी स्कूल में आ चुके थे। काशीराम राणा ने वहाँ कंप्यूटर सेंटर बनाया था, तो उसका उद्घाटन में वो आए थे। तो वहाँ से मुझे अंदर ले गए।
तब मैं आगे बैठा था दस फुट की देरी पे, तो नरेंद्र मोदी मुझे देख रहा था कि एक व्हीलचेयर पे कोई विकलांग बैठा है, कहाँ तो कोई गवर्नमेंट का बड़ा ऑफिसर होएगा, क्या होएगा, को राजभवन की बैठक में बैठा है। वो मेरे बारे में सोचते रहे सोचते रहे। प्रोग्राम ख़त्म हो गया, शपथ विधि, तो मुझे मुख्यमंत्री भी चले गए, सब चले गए, मैंने तो खाया नहीं था। तो सूरत के जो हेमंत भाई चपटवाला नाम के व्यक्ति थे, मैं ये मिनिस्टर बना था, मैं उनके घर पे चला गया खाने के लिए। मैं वहाँ खा रहा था तो उसने, नरेंद्र मोदी ने पूछा वो दिव्यांग आया था वो कहाँ गया? तो मालूम पड़ गया उसको कि हेमंत चपट वाले के घर पे है। जैसा मैं खाना खा रहा था ऐसा नरेंद्र मोदी वहाँ आ गए मेरे पास और मुझे बोला कि आप क्या करते हो, आपका क्या नाम है, कहाँ से आए हो? मैंने कहा सर आपकी शपथ विधि में मैं आपका दर्शन के लिए मैं आया हूँ, मैं खुश हूँ। बोले आप क्या करते? मैंने कहा मैं विकलांग बच्चों की स्कूल चलाता हूँ, साठ सित्तर दिव्यांग बच्चे हैं मेरे वहाँ, और मैं ऐसे दिव्यांग हूँ तो भी करता हूँ। बोले नौकरी नहीं करते? मैंने कहा नहीं, मैं यही काम सेवा करता हूँ। तो नरेंद्र मोदी बहुत खुश हो गए और बोला कि मैं जैसे सूरत आऊँगा पहला आपके स्कूल में आऊँगा, आपका बच्चों के पास आऊँगा। और नरेंद्र मोदी दो महीने के बाद सूरत आए। मुझे कलेक्टर और म्युनिसिपल कमिश्नर, बड़े बड़े नेता मेरे पास आए। बोले चलो आपको एयरपोर्ट पे आना है क्या? मैंने कहा क्यों? बोले मुख्यमंत्री आपके वहाँ आने वाले हैं। मैं खुश हो गया। जैसा वो फ्लाइट में से उतरे ऐसा मेरे पास आया और बोले कन्नू भाई बैठो मेरी गाड़ी में, मैंने आपको वचन दिया था कि मैं आपके वहाँ आऊँगा, चलो यहाँ से सीधा आपके वहाँ। मैं बहुत खुश हो गया नरेंद्र मोदी से। वो मेरे को वहाँ ले गए, मेरी स्कूल में आए, मेरे बच्चों को देखा उसने। मैंने मेरे प्रवचन में बोला कि मेरे पास जगह नहीं है, कोई व्यवस्था नहीं है, सर मुझे आप दिव्यांग बच्चों के लिए कुछ मदद करो। उसने बोला कि अभी दो मिनट में आपको जवाब देना है, जो मैं जगह दूंगा तो आपने दो साल के अंदर बिल्डिंग बना के बताना पड़ेगा।
आप मेरे पास कुछ ग्रांट मांगो, आप जगह के बनाओ तो मैं ग्रांट दूंगा और सब कुछ करूंगा। मैंने सोचा कि सूरत में जगह नहीं मिलेगी तो मैं इसको ग्रांट कैसे मिलेगी, तो मैंने कहा सब ज़मीन दे दो। उसने इमीडिएट ऑर्डर किया और बैतालीस सौ चौरस मीटर लेक्यू गार्डन के पास नर्मदा नदी के किनारे मुझे जगह बिना मूल्य दे दिया। मैं मेरी जीवन की एक दूसरा पड़ाव मैं देख रहा था। आज उनके शिलान्यास विधि नरेंद्र मोदी ने किया। उनके बाद बिल्डिंग बनने के गई मेरी, खुद आया और बिल्डिंग का उद्घाटन किया। मैंने कहा कि मेरे को हॉस्पिटल बनाने की है, तो उसने रिलायंस वाले के एच एस कोहली की मदद से मेरी स्कूल हॉस्पिटल बन गई। उनका उद्घाटन करने के लिए आ रहे थे पच्चीसवीं जनवरी दो हज़ार तेरह। तो उनके साथ एक भारत सरकार का पद्मश्री अवार्ड का उनके पास ऑर्डर आया था। वो ऑर्डर लेके आया, उद्घाटन किया, मेरे माथे पे हाथ रखा और बोले, कन्नू भाई, मैं जब से मुख्यमंत्री बना था हर साल मैं रेकमेंड करता था, भारत सरकार ने मेरे को अवार्ड किसी को नहीं पद्मश्री दिया, ये पहला अवार्ड है आपकी वजह से आया है, मैं आपको अभिनंदन देता हूँ। और उनके साथ अर्पणा बहन करके म्युनिसिपल कमिश्नर थी, उसने ग्यारह सौ रुपया मेरे को वो टाइम मुख्यमंत्री के हाथों से दिलाया।
तो ये जिस तरह की कहानी हम फिलहाल जान पा रहे हैं कि आखिरकार ये सिर्फ एक कहानी नहीं है, ये वो जीवन है जिससे आप एक सीख ले सकते हैं कि एक व्यक्ति लगातार संघर्ष कर रहा है कि आखिरकार दिव्यांग होने के बावजूद आखिरकार वो व्यक्ति जो ना खुद से चल सकते हैं बल्कि उनके लिए खुद के लिए कुछ कर पाना मुमकिन नहीं, लेकिन वो अब इतने हजारों लोगों के लिए क्या कुछ नहीं कर रहे। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि उनसे जुड़े सबसे महत्वपूर्ण लोगों की तरफ से भी उनकी तरफ ही हाथ बढ़ाया गया। जहां हम खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का नाम भी उनके मुख से सुन चुके हैं कि जब वो गुजरात के मुख्यमंत्री बने उस वक्त ही वो खुद Dr Kanubhai Tailor की तरफ उन्मुख हुए और उन्होंने उनको वो ज़मीन भी दी जिस पर वो एक हॉस्पिटल बना सके डिसेबल लोगों के लिए।
लेकिन आखिरकार क्या दिव्यांग लोगों के लिए सिर्फ वहीं रुके डॉक्टर कनुभाई, या ये कहानी और आगे बढ़ी? चलिए जानते हैं डॉक्टर Kanubhai Tailor जी से। और आखिरकार जब हम उनके पुरस्कारों के नामों की एक फहरिस्त देखते हैं तो आखिरकार वो फहरिस्त इतनी लंबी होती जा रही है, तो आखिरकार उनकी तरफ से क्या कुछ कहा जाएगा इस विषय में, चलिए उनसे ही जुड़कर जानते हैं। तो जिस तरह से हम जानते हैं कि आपको पद्मश्री से भी नवाजा गया और अगर हम अंतर्राष्ट्रीय तौर पर देखें तो आपको बहुत सारे ऐसे पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है जिसमें हम ये जानते हैं कि क्वीन एलिजाबेथ के समक्ष आपको अवार्ड से नवाजा गया था, जहां the best person का अवार्ड आपको मिल चुका है, outstanding youngest of the world का भी आपको अवार्ड मिल चुका है और साथ ही साथ जो हम अलग-अलग अवार्ड्स की जो फहरिस्त देख रहे हैं उससे कहीं ना कहीं मैं खुद भी बहुत प्रभावित हुई हूँ। लेकिन मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ कि जब आप दिव्यांगों के बारे में एक पूरा परचम लहराने की पूरी तरह से सोच चुके थे, लोगों से जुड़ने की बात कह चुके थे कि आखिरकार आप दिव्यांगों के लिए एक बृहद स्तर पर बहुत बड़ा कार्य करने जा रहे हैं, तो आखिरकार इसमें जो हमने रुकावटें देखी वो आपकी हमें कथा से जानने को मिल चुकी है, लेकिन आने वाले इस समय में कितनी सारी जो आपको लगता है अभी भी अड़चने बाकी हैं, क्योंकि आपकी कहानी एक जगह आके रुकी है कि आपको एक 4500 स्क्वायर यार्ड की एक ज़मीन तो दी गई थी और साथ में अनुदान भी मिला, लेकिन क्या वो काम आसानी से हो गया?
आपका सवाल बहुत अच्छा है, बहुत गहरा है। जब ज़मीन मिल गई तब एक पूरा वांस कम से कम आठ फुट का खाड़ा था, बारह हज़ार ट्रैक्टरों में मैंने माटी डलवाई, फिर लेवलिंग किया, फिर मुख्यमंत्री को बुलाया, नरेंद्र मोदी आए, उसने शिलान्यास विधि किया। वो देखता था कि कनु क्या कर रहा है। मैंने हजीरा एरिया में Reliance, O N G C, O N G C, L N T, SAIL, GAIL, BEL, सब कंपनियों में खुद गया मैं उनके बाद। तो आश्चर्य होएगा आपको, मैं गया नहीं तो सभी एम डी लोग बोलते थे कनु भाई हमको मालूम है कि आप आने वाले हैं, ये चेक तैयार है। मैंने कहा कैसे मालूम था? उसने बोला कि मुख्यमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा था कि आज नहीं तो कल एक दिव्यांग Kanubhai Tailor आपके पास आएगा। उनकी मदद से मैं खुश हूँ, बताना मुझे गर्व होता है कि मुझे ये लोग ने, फैक्ट्री वाले ने पूरी बिल्डिंग बना के दे दिया। शहर के एक भी आदमी के पास मुझे पैसा लेने के लिए नहीं जाना पड़ा। ये नरेंद्र मोदी है और नरेंद्र मोदी ये बड़ा प्रधान तो बाद में बने, पर ये मेरे लिए एक भगवान है। उनका मैं जितना भी आभार मानूं, जब से वो मेरे स्कूल में आ गए ना, तब से मेरा जीवन का भाग्य खुल गया, भाग्य खुल गया। मैं उनको तकलीफ नहीं देता हूँ बार बार। मैं उनकी शपथ विधि में मेरे वहाँ दो तीन तीन चार बार आ गए। मैं अब ये प्राइम मिनिस्टर बने हैं, मैंने कभी उनके ऑफिस में नहीं जा, मैं जा सकता हूँ। ये मुझे बहुत प्यार करते हैं, बहुत सम्मान देते हैं, पर मुझे मालूम है कि भगवान मेरे साथ है। मैं जो चिट्ठी लिखता हूँ उनका जवाब दे देते हैं और मेरा हर कार्य में उनका सहयोग है।
बिल्कुल। मैं इस सहयोग की ही अगर एक बात आपसे जानना चाहती हूँ, जिस तरह से हम ये जानते हैं कि आप फाउंडर प्रेसिडेंट हैं डिसेबल वेलफेयर ट्रस्ट के, और उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि आप इतने सारे दिव्यांगों के लिए काम कर रहे हैं, और अब हम ये भी जाने कि आप एक ओल्ड एज होम भी बना रहे हैं डिसेबल लोगों के लिए।
वाह,
उसके बारे में मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि आखिरकार उसके लिए किस तरह एक परिपाटी चुनी आपने, क्या आपने ज़मीन तैयार की और किस तरह अब फिलहाल उसके लिए कार्य चल रहा है?
जो ज्योति बहन, आपने कितना संवेदनशील प्रश्न पूछा। मेरे वहाँ अड़तीस हज़ार दिव्यांगों अभी तक संस्था के लाभ ले चुके हैं। सूरत शहर भारत का एक ऐसा शहर है कि वहाँ कोई दिव्यांग भीख नहीं मांगता, कोई बेकार नहीं है। मेरे कॉलेज करने के बाद सब बच्चों को नौकरी मिल जाती है। उतना मैं बहुत गर्व से कह रहा हूँ, ये कोई सामान्य घटना नहीं है, बहुत बड़ी घटना है। और बहन ने एक बहुत बहुत संवेदनशील प्रश्न पूछा मुझे। आप भारत के रेलवे के कोई भी स्टेशन पर जाइए, कोई भी बगीचा में जाइए, कोई भी बस स्टैंड पर जाइए, आपको लावारिस लाश जिसके कफन उड़ाया हुआ है, वो कफन निकाल के देखो, वो दिव्यांग ही होएगा। मैंने मेरी आंखों से देखा है। मैं रेलवे में बहुत प्रवास करता हूँ, वहाँ लावारिस लाश पे कफन उड़ा होता है। मैं पुलिस वाले को बोलता हूँ कि ये कफन खोलो, वो दिव्यांग है। तब पहले तो पुलिस मेरा नाम लिखती है, टेलीफोन नंबर लिखती है, सब लिखती है। फिर वो कफन खोलता है तो लावारिस लाश ये दिव्यांग की होती है। मैं बहुत दुखी था, बहुत भगवान से कहता था कि हमने विकलांग बनाया, हमारे इस सज़ा तो मिल चुकी, पर मेरी ज़िंदगी के छेले श्वास भी फुटपाथ पे लावारिस के रूप में रखा, कोई रोने वाला नहीं, कोई उठाने वाला नहीं। ये दिव्यांग की करुणा था, ये सामान्य घटना नहीं है। लोग देख के चले जाते हैं, भूल जाते हैं। मैं जन्म से दिव्यांग हूँ, मैंने दुख देखा है।
तो मैं इमीडिएट सोचा कि भगवान तुम मुझे कुछ मदद करो। मैंने नर्मदा नदी के किनारे पे दस बीघा ज़मीन ले लिया है, अभी बांधकाम चालू हो गया है। दिव्यांगों के लिए भारत में नहीं दुनिया में पहली बार उसका old age home for disable का मैं बना रहा हूँ। उसमें एक आदमी मुझे मिला, उसने बोला मैं बीस करोड़ रुपया आपको देता हूँ। मैंने कहा फारूक भाई मुझे बीस करोड़ नहीं चाहिए, पैसा आपके पास रखो, मैं यहाँ दिव्यांगों का ओल्ड एज होम बना नहीं रहा हूँ, मैं रिसोर्ट बना रहा हूँ। ये रिसोर्ट में मेरा दिव्यांग आएंगे, वो उसका मृत्यु हुए तब तक वहाँ रहेंगे, खाएंगे पिएंगे और एक महादेव का मंदिर बना के नर्मदा माता का अभिषेक करेंगे और वहाँ ओम नमो शिवाय का जप करते करते उनकी दिव्यांग की शांति से उनका स्वर्ग में जाएंगे। एक मेरा एक सपना है और ये सपना भगवान कौन से रूप में आके मेरा पूरा करता है।
मैं बहुत महत्वपूर्ण है ये कि उन लोगों के बारे में आप सोच रहे हैं जिनका कोई नहीं, और सबसे बड़ी बात यह है कि एक उम्र के बाद एक उम्र दराज व्यक्ति जिसके लिए हम कहते हैं कि वो हमारे लिए एक आशीर्वाद होना चाहिए, जिनके साथ रहना हमारे लिए एक आशीर्वाद भरा जीवन होना चाहिए, लेकिन उनके साथ अब लोग रहना पसंद नहीं करते। और जब ये कहते हैं ना कि एक उम्र दराज व्यक्ति के साथ हम ये कहते हैं कि वो हमारे लिए एक वृक्ष के समान है, वो हमें वो छाया देते हैं जिनके ज़रिए हम अपने लिए ना सिर्फ बहुत बड़ा एक रास्ता खोजने की कोशिश करते हैं, ना सिर्फ बल्कि ये भी जानने की कोशिश करते हैं कि एक अनुभव हमारे जीवन को और बेहतर बना सकता है, लेकिन हम उनसे अपना हाथ छुड़ा लेते हैं, हम उनसे अपना दामन छुड़ा लेते हैं। लेकिन अब जब आप उन लोगों के लिए कार्य कर रहे हैं, और क्योंकि सबसे बड़ी बात यह है कि आप दिव्यांग लोगों के लिए कार्य कर रहे हैं, इसमें अगर आपकी सहायता की अगर बात करें, आपने एक बड़ा नाम हमारे समक्ष लिया है, खुद नरेंद्र मोदी जी का नाम लिया है। खैर अब वो प्रधानमंत्री हैं, उस वक्त वो मुख्यमंत्री थे गुजरात में जिस वक्त वो आपके साथ आकर के खड़े हो गए। लेकिन अब अगर उन लोगों की बात करें जो अब भी आपके साथ खड़े हैं और लगातार इस कार्य को और भी अग्रसर करने के लिए आपका हाथ थामे हुए हैं, और भी क्या नाम इसमें जुड़ते जा रहे हैं, और इस कार्य को करने में क्या अभी भी कोई परेशानी आ रही है या किसी तरह की कोई रुकावट आपको लगती है?
आपका सवाल बहुत अच्छा है। जो आदमी चलना सीखता है ना तो पहले गिर जाता है, छोटा बच्चा भी। मेरा मेरा तो शरीर नहीं चलता है, मैं दूसरे के सहारे ज़िंदगी जीता हूँ और ये भी मेरे लिए नहीं, मेरे दिव्यांग व्यक्ति के लिए कर रहा हूँ।
तो आपका बात बहुत अच्छा है। भगवान आज भी कोई भी आदमी दूसरे के लिए जब कुछ काम करते हैं ना, तो चाहे मुस्लिम हो, हिंदू हो, ख्रिस्ती, ईसाई हो, वो भगवान के रूप में आ जाते, कोई भी भगवान, और मदद करवाते हैं। इस मैंने जो शिलान्यास विधि ओल्ड एज होम का किया, वो दिन गुजरात राज्य के मुख्यमंत्री खुद शिलान्यास विधि करने के लिए आए। तो उनके साथ एक फारूक भाई पटेल सूरत के भी आए थे, बहुत बड़े, उसका सोलर का बहुत बड़ी फैक्ट्री है। वो बहुत प्रभावित हो गए। उसने इमीडिएट बोला कि कनु भाई का सपना है, वो जैसा कहेगा ऐसा मैं बिल्डिंग बना के दूंगा। मैं 200 दिव्यांग ओल्ड एज होम वाले को नात जात का भेदभाव वगैरह मैं वहाँ में रखने का एक मेरा सबसे बड़ा स्वप्न है। बाद में भगवान मुझे ले ले तो मुझे कोई परवाह नहीं है।
जी।
ये छेला स्वप्न मेरे जीवन का है कि मैं दिव्यांगों के लिए ओल्ड एज होम बनाऊँ। और मैंने छः साल पहले एक दिव्यांग न्यूज़ चैनल चालू किया था। गुजरात राज्य के गवर्नर उसका उद्घाटन करने के लिए आए। वो चैनल से मेरे को दिव्यांग बच्चों गांव-गांव से लोग आते हैं चैनल देख के। मुझे एक ही इच्छा है कि जो दिव्यांग पढ़ जाते हैं उसकी विकलांगता अपो आप दूर हो जाती है। कितने बच्चे डॉक्टर हैं, इंजीनियर हैं, कितने बैंकों में है, कितने अंडर सेक्रेटरी है। लंदन में, मैं लंदन भी छोड़ आया हूँ मैं दिव्यांग को, कनाडा में भी मेरे बच्चे हैं।
जी।
तो ये ज़िंदगी की मेरी मानो को एक उपलब्धि है कि मेरे बच्चे आज अच्छी अच्छी पोस्ट पे हैं। मेरा जीवन जन्म से विकलांगों में, मुझे मालूम है मैं मृत्यु भी मेरी ऐसी होने वाली है, पर मैं दिव्यांग घर बना दूं, ओल्ड एज होम, मेरा सपना पूरा हो जाएगा। आज आपकी चैनल से मैं आके मुझे हजारों लाखों लोगों को मैं प्रार्थना करता हूँ कि आप जहाँ हो वहाँ मेरे लिए प्रार्थना करना, बस आशीर्वाद देना।
देखिए, जिस तरह से हम आपके स्वप्न के बारे में भी जान पाए हैं कि आप राष्ट्रीय स्तर पर तो कार्य कर ही रहे हैं, लेकिन क्या अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर अगर देखा जाए, जो दिव्यांगों के लिए अगर हम वर्ल्ड वाइड या ग्लोबल लेवल पे किसी तरह की ऐसी मदद जिसके बारे में हम ये कहा जाए कि आखिरकार इसकी अनुशंसा की गई है आगे भी, और साथ ही अगर कहा जाए जैसे हम यूएन जैसी ऑर्गेनाइजेशन के बारे में सुनते हैं, हम ये जानते हैं कि उनकी तरफ से भी लगातार कार्य किया जाता है, क्या इन लोगों की तरफ से आपसे आकर के मुलाकात की गई है या आपने उनसे उनसे जाकर मुलाकात की इस विषय में कि आखिरकार अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी इसके विषय में कार्य किया जाना चाहिए?
इस सवाल बहुत बहुत भारे है।
अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र पे सही पूछो मैडम, मैं बताऊं कि मैंने आज तक ये लोगों का किसी का संपर्क नहीं किया है। और मुझे ये भी मालूम है कि दुनिया में दिव्यांगों की संख्या, पूरी दुनिया की बात करता हूँ, बावन करोड़ लोग पूरे दुनिया में दिव्यांग है। बावन करोड़, इतनी सारी बस्ती है, बावन करोड़ दिव्यांगों है। पर विदेशों में दिव्यांग के लिए बहुत सुविधा है। अफ्रीका में इतनी नहीं है, इंडिया में इतनी नहीं है, पाकिस्तान में इतनी नहीं है, बांग्लादेश में भी नहीं है, श्रीलंका में भी नहीं। जो पछात देश है, दिव्यांगों की दशा आज भी करुणामयी है।
ये बहुत ज़रूरी है कि आखिरकार इस विषय में एक महत्वपूर्ण तरीके से कार्य किया जाए और आप लगातार कार्य कर रहे हैं इस विषय में और मैं खुद ये जानने को इच्छुक हूँ कि आखिरकार और भी जो लोग हैं, ना सिर्फ हम राष्ट्रीय बात कर रहे हैं बल्कि हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर की बात भी कर रहे हैं कि वो आपसे आकर जुड़े, आपकी इस संवेदना से आकर जुड़े, आपकी इस भावना से जुड़े कि आखिरकार उन दिव्यांगों के लिए एक करुणा भावना होनी चाहिए और उनके लिए कार्य किया जाना चाहिए जो कि बृहद स्तर पर हो, ताकि जिस तरह से आपने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ही बावन करोड़ से भी ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो कि दिव्यांग हैं, जिन्हें सचमुच में सहायता की आवश्यकता है और ये सहायता उन तक पहुंचनी बहुत ज़रूरी है। जहां आप उन्नीस सौ छिहत्तर से लगातार कर्मठ होकर के उनके लिए कार्य कर रहे हैं, इतने वर्षों तक आप लगातार इस कार्य में जुटे हुए हैं और अब भी आपने ये कहा है कि आप अंतिम श्वास तक ये कार्य करते रहना चाहते हैं। मैं ये जान कर के कहीं ना कहीं एक तरह से बहुत खुश भी हूँ और ये जानकर कहीं ना कहीं थोड़ा दुख भी होता है कि एक व्यक्ति लगातार कोशिश कर रहा है, बेशक से लोग जुड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन उस स्तर तक ये अभी तक पहुंचा नहीं है। और मैं लोगों से यही अभी फ़िलहाल प्रार्थना करना चाहती हूँ कि इस मिशन से जुड़िए, आप डॉक्टर Kanubhai Tailor से जुड़िए और जानिए कि आखिरकार ये कार्य किस तरह से और बड़ा हो सकता है। आखिरकार आप उनके साथ जुड़ेंगे तो कहीं ना कहीं जो वो लोग हैं जिन्हें अभी भी बहुत सी सहायता की आवश्यकता है, जिन तक ये सहायता नहीं पहुंची है, उन तक ये सहायता ज़रूर पहुंचे। और साथ ही साथ आप हमारे साथ जुड़े हैं और कहीं ना कहीं हमारे दर्शक भी ये बात जान करके खुशी हो रहे हैं कि आखिरकार एक व्यक्ति लगातार इतने वर्षों से कार्य कर रहा है सिर्फ और सिर्फ दिव्यांगों के लिए, और वो आगे भी यही कार्य करने में लगातार जुटे रहेंगे, ये उनकी तरफ से कहा जा रहा है। फिलहाल आप हमारे साथ जुड़े, आपका बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ स्टूडियो में जुड़ने के लिए और हमारे साथ जुड़ने के लिए।
आपने मुझे बुलाया स्टूडियो में, मैं आपका हृदय से आभार मानता हूँ और मुझे श्रद्धा है कि चैनल का दर्शकों मुझे आशीर्वाद देंगे।
उनके साथ आपका मैं आभार मानता हूँ, आपको वंदन करता हूँ। Thank you very much, thank you.
जी, बहुत बहुत शुक्रिया। और आप सभी से निवेदन ये है कि आप ना सिर्फ हमारे कार्यक्रम से जुड़िए बल्कि आप डॉक्टर कनुभाई से भी जुड़िए। आप तमाम जानकारी उनके बारे में प्राप्त कीजिए और उनके ज़रिए जो तमाम कार्य किए जा रहे हैं आप उनसे एक बार जुड़कर देखिए, क्योंकि ये कार्यक्रम एक सिर्फ कार्यक्रम नहीं, ये एक मिशन है और इस मिशन से जुड़ना आपकी भी जिम्मेदारी है और हमारी भी। फिलहाल आपसे चाहेंगे इजाज़त, नमस्कार।